सियासत का कारवां फुल स्पीड में पूर्वांचल की बची हुई सीटों पर दौड़ लगा रहा है। गाजीपुर सीट भी पूर्वांचल का ही हिस्सा है। वाराणसी से सटा होने के कारण गाजीपुर को लहुरी काशी यानी छोटी काशी कहा जाता है, जहां पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी की मौत के बाद पहली बार लोकसभा चुनाव हो रहा है। सत्ता के सातवें संग्राम में एक जून को इस सीट पर मतदाता अपना सांसद चुनेंगे। इतिहास के पन्ने पलटकर देखें तो यहाँ करीब पैंतीस साल से किसी भी सांसद को लगातार दूसरी बार कामयाबी नहीं मिली। ऐसे में हाथी से उतरकर साइकिल की सवारी कर रहे मुख्तार के बड़े भाई अफजाल अंसारी पैंतीस साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी का सपना देख रहे हैं। इस बार अफजाल अंसारी को समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया है। उनको टक्कर देने के लिए BJP ने पारसनाथ राय पर दांव चला है, जो कि मनोज सिन्हा के बेहद करीबी हैं। कभी जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने यहां पर कमल खिलाया था। वहीं सपा और BJP की वोट बैंक में सेंधमारी के लिए बसपा ने डॉक्टर उमेश कुमार सिंह को प्रत्याशी बनाया है, जबकि इस सीट से अफजाल की बेटी नुसरत अंसारी निर्दलीय खड़ी हैं। लेकिन बाद में अफजाल और मुख्तार का दबदबा यहां देखने को मिला। अब तक पूर्वांचल की इस हाई प्रोफाइल सीट पर सत्रह बार आम चुनाव हुए हैं, जिसमें पांच बार कांग्रेस, तीन बार BJP, तीन बार सी पी आई और तीन बार सपा ने अपने झंडे गाड़े हैं। इसके अलावा जनता पार्टी, स्वतंत्र पार्टी और बी एस पी ने एक एक बार इस सीट से जीत हासिल की है। दो हज़ार उन्नीस में हुए लोकसभा चुनाव के नतीजों पर नजर डालें तो बसपा के अफजाल अंसारी पाँच लाख छाछठ हजार बयासी वोटों के साथ जीते थे। BJP के मनोज सिन्हा को चार लाख छियालीस हजार छह सौ नब्बे वोट मिले थे और कांग्रेस के अजीत प्रताप कुशवाहा के खाते में उन्नीस हजार आठ सौ चौंतीस वोट आए थे। गाजीपुर लोकसभा सीट यादव बाहुल्य मानी जाती है। इसके अलावा और भी जातियों का यहाँ काफी प्रभुत्व रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो गाजीपुर में कुल मतदाता उनतीस लाख दो हजार तीन सौ बत्तीस हैं। इसमें पुरुष मतदाता पंद्रह लाख इकतालीस हजार नौ सौ बयानवे और महिला मतदाता की तादाद तेरह लाख अस्सी हजार नौ सौ पचपन है। यहाँ सबसे ज्यादा साढ़े चार लाख यादव, दलित चार लाख, मुस्लिम मतदाता करीब दो लाख सत्तर हजार और राजपूत दो लाख सत्तर हजार और ब्राह्मण एक लाख साठ हजार मतदाता हैं। हालांकि अफजाल अंसारी की चुनावी तकदीर का फैसला जनता से पहले कानून की अदालत में होगा, क्योंकि अगर गैंगस्टर एक्ट के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनकी सजा रद्द नहीं की तो वो चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। ऐसे में मुख्तार की बेटी नुसरत निर्दलीय तौर पर सपा का चेहरा रहेंगी। खैर, कोर्ट का फैसला जो भी हो, लेकिन चुनाव तो इस बार तगड़ा है। अब चार जून को देखना होगा कि मुख्तार की मौत का कितना असर गाजीपुर में देखने को मिलेगा और कौन किस पर भारी पड़ता है।
भारत की बात रोहित सिंह सावल के साथ सिर्फ एबीपी न्यूज पर।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।